दोस्कार दोस्तों आप देखने हैं इस सकेडमियों मैं हूँ आपके साथ अर्वीन दोस्तों आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं मद्विदे सिक्षकबर्ती वर्ग दो के रिजल्ट के बारे में और वर्ग की काउंसलिंग के बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों ध्यार रखिए गई है जिस paper cutting के माध्यम से मैं आपको बता रहा हूँ यह paper cutting दोस्तो भोपाल से निकलता है people samachar उसके page number 7 की news है और यह 29 सितंबर की news है ठीक है तो आप वहाँ पर देख सकते हैं विबस्ते तरीकी से पढ़ सकते हैं और उसके बारे में थोड़ा सम विबस्ते पर देखिएगा online मिल जाए आपको और यदि आप ऐसे भी चाहते तो मैंने screen पर दे दिया आप बहां से भी स्क्रीन शॉट लेकर पढ़ सकते हैं ठीक है दोस्तों यहां लिखते हैं रोग सिक्षक पातरता परिक्षा इसकूलों में सिक्षकों की भरती या नियूपती प्र करिया शुरू हो जाएगी professional examination board पीवी द्वारा उच्च माध्मिक सिक्षक परतता परिक्षा के आविदकों की merit list जारी कर दी है बाद में अब माध्मिक सिक्षक October के दूसरे सब्ताय में जारी होगी मतलब जो बर्ग 2 की merit list जारी होगी वो है October के दूसरे सब्ताय में जारी होगी मतलब आपका result October के दूसरे सब्ताय में आएगा ठीक है आगे इननों लिखाए कि बिभागी अधिकारियों का कहना है कि High School के लिए October अंध तक सभी टीचरों की नियुक्ति आदेश जारी कर दिये जाएंगे ग्यातब हो की प्रदेश के स्कूलों में लगवग 71,000 पद रिखते हैं और अभी केबल 30,594 पद के लिए ही पत्तता परिच्छा ली गई है पूरी नियुक्ति के बाद भी लगवग 44,000 टीचरों की पत खाली रह जाएंगे अब आगे लिखते हैं लोग की मेरेट लिस्ट का इंचार आपको पता है कि वर्ग यह वर्ग दो के बहुत सारे छात रहे हैं जो मेरेट लिस्ट का इंचार कर रहे हैं खास कर वर्ग दो के तो सभी कर रहे हैं और ऐसे छात जिनका वर स्टार्ट हो सकती है लेकिन लिखने एलों की नियुक्ति करण पीवी द्वारा शिक्ष वर्क एक और दो पत्रता परिच्छा का ऐविजन किया गया था इस परिच्छा की आविदुकों के द्वारा लंबे समय से मेरेट लिस्ट का इंचार किया रहा था बताया जाता है कि करने का मंतलब ऐसा है कि अभी आपको पद अधा की ट्रांसपर हो रहे थे टीचरों के त्रांसपर हो रहे थे इस टीचरों के ट्रांसफर होने के बाद जिस इस तीस हज़ार 594 में पदों के लिए पात्ता परिक्षा आयुज़ित की थी, इसमें लगभग 5,020,000 अब्याती सामिल हुए थे, इसमें उच्च मादमिक सिक्षक के 17,000 और ट्राइवल स्कूलों के लिए 2,220 पदों के लिए दिसंबर में परिक्षा आयुज़ित की गई थी, आगे हैं कि परिक्षा में उच्च मादमिक सिक्षक के लिए 2,20,000 आविदकों ने आविदन किये थे, मादमिक सिक्षक भथी परिक्षा फरबरी में आयुज़ित की गई थी, इसकूल सिक्षा विवाग में 5,670 पद हैं, एबं ट्राइलवल 5,704 पदों के लिए 3,00,000 से selection हो गया है, वो तो बर्ग 1 में निकल जाएंगे, लेकिन जिन छात्रों का बर्ग 1 में भी not qualified हैं, और बर्ग 2 में हो सकता, वो बगवान न करें, not qualified हो गया है, तो वो छात्र यहां से निकल जाएगे, अब वो इंदजार किसका करेंगे, बर्ग 3 का इंदजार करेंगे, ठीक की जाएगी, इसकी कोई निर्धारित तारीख बताना मुस्किल है, एक एस बधारिया एकजार्म कंडॉला पीवी, वो लोग कहते हैं कि किसी तक्नीकी कारणों के कारण, वर्ग 2 का result नहीं आपा रहा है, लेकिन इसके लिए हम कोई particular date निर्धारित करके आपको नहीं बता सक लेकिन 30 सिफ्भल के पहले नहीं दूता ही अब उनको भी पता हो गए कि दूसरी बात में शात्रो को उता दू हो यह पर अभी जाए आ तो भरती नहीं आ करके दोगी भरती होगी तो टाइम तो लग जाएगा तो थोड़ा सा आप भी शब्र करें और थोड़ा सरकार को जल्दी काम करना चाहिए हाला कि इस बात से मैं मैं बोलता हूँ नेक्स टे लोग कहते हैं कि सिक्र जारी होंगे हाई स्कूल टीचरों के नियुक्ति आदेश बिभाग में उनलाइन ट्रांसपर के जरिये 35 हज़ा टीचर इधर से उधर हुए हैं अब जिन स्कूल में पत्थ खाली हुए हैं उन्होंने सिक्री टीचर नियुक्ति किये जाएं नवंबर में अधीच हो जाई तो पूरी संभाबना है कि लोगों के अंतनता के दिसंबर में वर्ग एक के जो सिक्षा के उनकी निक्ति होने के पूरे चांसे से रहे लेकिन अब इन लोगोंने डेट फिक्स नहीं की डेट फिक्स कर देते तो उसके लिए फिर चात्र क्या स इसलिए लोगों ने इस बार डेट नहीं दी लेकिन पूरी संबाब ना है कि 15 तारीक के पहले पहले यह रिजन्ट आ सकता है ठीक है तो थोड़ा सा आप लोग भी चिंता ना करें और परेशान होने की जरूद नहीं है रिजन्ट आ जाएगा आप एधी सीटेट के एक्जाम क कि नहीं आना है उसे समय कि कि नहीं कि सयन्ट पूछा है यह बहुत नहीं से पूछा जाता है कि कि दौल्सा ने पढ़ो बोलते चैनल को गर्णा कर दिया उन्हें तो गलत नीज देने का कारण यह है कि आप कमेंट करते रहें आपको पता है वहली वादी कि कितनी गाली पढ़ने वाली है कितनी मनलब बद्वाय मिलने वाली है बहुत सारे संब्सक्राइब करने की पूरी तीन की तैयारी करें बर्ग दोगे रिजर्ट को लेके जाता है चिंता ना करें बर्ग दरा अक्ट्रू वर्तक आने की पूरी स्थामारना है क्योंकि दोस्तों तीज तारी निकल गी अब उनको भी पता हो सकता पंद एक हपते में आ जाए रिजर्ट है ना लेकिन बहुत जल्दी आ जाएगा आप चिंता ना करें खुश रहें अच्छे रहें चिंता में बिलकुल ना रहें चिंता में तो आपका नुक्सान खूश सकता है ठीक है तो चल सकता है पुश थाहें चिंता जाएगा रहें जाएग्जद सकता है एक बारे प्रेकिन जाहें जाएगा रहें आपक सक्ता है